महराश्ट में एक बार फिर बीजेपी और शिवसेना आमने सामने है इस बार आरेसेस के बयान पर शिवसेना को मिर्ची लग गई है और अभी से ही उसे सत्ता में परिवर्तन का डर्सताने लगा है जिसके बाद शिवसेना ने बयान दिया है कि पुर्व सीम देविंदर फटनविस ही नेता विपक्ष रहेंगे राज्ज में कोई सत्ता परिवर्तन नहीं होने जा रहा है दरसल शिवसेना ने आरेसेस की ओर से आय उस बयान की आलोचना की जिसमें कहा गया था कि बीजेपी के वरिष्ट नेता और पुर्व मुख मंतरी देविंदर फटनविस लंबे समय तक विपक्ष में नहीं रहेंगे शिवसेना ने महरास्ट में ऐसे किसी भी तरह के परिवर्तन की संभावना से इनकार करते हुए पुर्व मुख मंतरी देविंदर फटनविस से कहा है कि वे अपना काम करना जारी रखें फटनविस विधान सभा में विपक्ष के नेता हैं आपको पता दें कि आरेसेस के सह कारवाहत सुरेस भाया जी जोशी ने हाल ही में कहा था कि देविंदर फटनविस केवल सिमित अवधी के लिए महराष्ट के पुर्व मुख मंत्री रहेंगे शिवसेना ने पाटी के मुखपत्र सामना के संपाधिकिये में कहा कि RSS नेता भाया जी जोशी ने नागपुर में एक निराधार बयान दिया है कि देविंदर फटनविस लंबे समय तक विपक्ष में नहीं रहेंगे सामना में शिवसेना की ओर से कहा गया है कि इस टिपड़ी से विपक्षी दल मानसिक रूप से खुश हो सकते है लेकिन महराष्ट में ऐसा कुछ नहीं होगा हाला कि महराष्ट में गटबंधन सरकार में अभी जैसी स्थिती है उससे इस बात से इंकार नहीं किया जा सकता कि महराष्ट में सत्ता पडिवर्तन नहीं हो सकता है क्योंकि C.E.A. और N.P.R. जैसे मुद्दो पर शिवसेना कॉंग्रेस और N.C.P. के निशाने पर है करती है विरो रिपोर्ट वो इमिच निउज और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं